पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। तो आज जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दा बहुत अहम है। मुहिम अहम इसलिए है क्योंकि इस मुद्दे का सीधा जुड़ाव आम जनता से है और अपने हम हर कार्यक्रम में ऐसा ही मुद्दा रखते हैं जिसका सीधा सरोकार आम जनता से होता है, देश से होता है, आदमी की प्रकृति से होता है, मानव जीवन से होता है, मानव सभ्यता से होता है, मानव विकास से होता है, नैतिक शिक्षाओं से होता है और सामाजिक परंपराओं से होता है और साथ ही साथ राजनीति से होता है। तो अपने हर मुद्दे में एक हर बार हम अलग चर्चा का विषय रखते हैं और उस विषय के माध्यम से अपनी बात कहते हैं। तो आज जो हमारा मुद्दा है वो बहुत अहम है क्योंकि इस मुद्दे का सीधा सरोकार है और सरोकार इसलिए है क्योंकि इस माध्यम से हम अपनी जीवन को बचाते हैं। अपना जीवन शैली में इस चर्चा का विषय का बहुत बड़ा योगदान है और वो विषय का योगदान और वो चर्चा का विषय है वो है औषधि। जी हाँ, दवाइयाँ। दवाइयाँ कहें या चिकित्सा कहें, बात एक ही है क्योंकि चिकित्सा जो होती है उसका ही जो अंतिम पड़ाव होता है वो दवाइयाँ होती हैं। दवाइयाँ हो गई, शल्य चिकित्सा हो गई, यही उसका अंतिम पड़ाव है। और इस पड़ाव के माध्यम से हमेशा हम एक चीज़ समझते हैं कि अगर आप कुछ बेहतर करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमको उन सारी विधियों को समझना पड़ेगा, उन सारे तंत्रों को समझना पड़ेगा, उन सारी प्रणालियों को समझना पड़ेगा। भारत बहुत प्राचीन देश है और प्राचीन देश होने के साथ साथ यहाँ पर सभ्यताएं भी बहुत प्राचीन है, यहाँ की विरासतें भी बहुत प्राचीन हैं, क्योंकि इन विरासतों के माध्यम से हम हमेशा ये सोचना सोचते हैं कि अगर आप कुछ बेहतर करने जा रहे हैं तो उसका मूल्यांकन करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ मूल्यांकन हम करने जा रहे हैं चिकित्सा प्रणालियों का। चिकित्सा प्रणाली, मैंने आपको बताया कि चिकित्सा प्रणाली कौन-कौन सी है। चिकित्सा प्रणाली हमारे यहाँ कई तरह की प्रचलित है। अगर हम अपनी प्राचीन चिकित्सा प्रणालियों की बात करें तो प्राचीन चिकित्सा प्रणाली वो हमारी रही है, वो रही है आयुर्वेदिक, आयुर्वेदिक चिकित्सा, उसके बाद प्राकृतिक चिकित्सा। प्राकृतिक चिकित्सा भी आयुर्वेद प्रणाली में आता है, पुरानी चिकित्साओं में आता है, विधियों में आता है। और इसके बाद जो चिकित्सा प्रणाली आती है वो आती है एलोपैथिक, यूनानी और होम्योपैथिक। यानी अगर देखी जाए तो मुख्यतः पांच तरह की चिकित्सा प्रणालियों का हम भारत में उपयोग करते हैं और इसके माध्यम से अपने जीवन को बचाते हैं और इसके माध्यम से अपना रोगों का उपचार करते हैं।
पर यहाँ पर जो चिकित्सा प्रणाली है वो भी कई तरह के प्रभाव हैं और कई तरह का उसका एक चरण है। अगर हम चिकित्सा प्रणाली की बात करें तो सबसे पुरानी चिकित्सा प्रणाली वो है वो है आपकी आयुर्वेदिक। यानी अगर आयुर्वेदिक की बात करें तो आयुर्वेदिक चिकित्सा प्रणाली बहुत पुरानी है और आयुर्वेद को अथर्ववेद का उपवेद ही कहा जाता है। जी हाँ, हमारे यहाँ चार वेद है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। तो जो आयुर्वेद है उसको अथर्ववेद का उपवेद भी कहा जाता है। तो इसका आप, इसकी प्राचीनता का आप प्रमाण खुद सोच सकते हैं। और इसकी अगर जनक की बात करें तो इसके जनक थे आचार्य चरक, जिनने चरक संहिता भी लिखी। और तमाम तरह की विधियां, उपचार, आयुर्वेदिक औषधियां, चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, तमाम तरह के इन विषयों पर शोध भी हुआ और वो प्रणाली लागू भी की गई। और उसके बाद कई बड़े नाम आए, धन्वंतरी जी भी आए। उसके बाद जो अगर शल्य चिकित्सा की बात करें तो सुश्रुत जी, जो कि शल्य चिकित्सा के जनक कहे जाते हैं, सर्जरी, शुद्ध भाषा में सर्जरी। और ये जो प्रणाली है वो प्राचीनतम प्रणाली है। अगर हम प्राचीनता की बात करें तो लगभग लगभग तीन से पाँच हजार साल पुरानी आयुर्वेदिक चिकित्सा। उसके बाद अगर हम चिकित्सा की बात करें तो प्राकृतिक चिकित्सा भी आती है। हालांकि प्राकृतिक चिकित्सा में भी वही आयुर्वेदिक चिकित्सा का ही स्थान है, पर चूंकि जो प्राकृतिक रूप से हमारे पास उपलब्ध है, चाहे वो खान पान हो, चाहे जड़ी बूटियाँ हो, चाहे योग की बात हो, चाहे एक्यूप्रेशर की बात हो, चाहे एक्यूपंचर की बात हो, यानी जो भी संसाधन हमारे पास प्राकृतिक रूप से उपलब्ध है उनसे जो चिकित्सा होती है उसको प्राकृतिक चिकित्सा बोलते हैं। आयुर्वेदिक अलग है और प्राकृतिक अलग है, पर कह सकते हैं प्राकृतिक आयुर्वेदिक चिकित्सा का ही अंग है। और प्राकृतिक चिकित्सा में हम जो पंच तत्व हैं, जल, वायु, पृथ्वी, आकाश, अग्नि, इन पांचों का उपयोग होता है और इन पांचों के उपयोग के हिसाब से चीज़ें बेहतर की जाती हैं। मिट्टी के माध्यम से भी चिकित्सा होती है, धूप के माध्यम से चिकित्सा होती है, जल के माध्यम से चिकित्सा होती है। तो ये जो चिकित्सा प्रणाली है, प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली, इसमें जो प्राकृतिक आहार विहार, शैली, नियम, आसन, योग, इन सारों का उपयोग करते हुए हम उपचार करते हैं और इन प्रणालियों में लोगों की बीमारियों का जड़ से उपचार किया जाता है। उसके बाद हम आते हैं एलोपैथिक पर। अगर हम एलोपैथिक की बात करें तो शुरुआत बहुत पुरानी नहीं कहेंगे, चौदहवीं शताब्दी शुरुआत मान सकते हैं और लगातार इस पर भी शोध हुआ और सर्जरी में यानी शल्य चिकित्सा में से लेकर दवाइयों में नए नए तकनीकी विकास यहाँ होते रहते हैं।
पर ये चिकित्सा थोड़ी भिन्न है। भिन्न इसलिए है क्योंकि जब इसको हम विभाजित करेंगे, ग्रीक शब्द है एलोपैथिक, तो अलग तरह की चिकित्सा, और इस चिकित्सा के माध्यम से जब हम दवा लेते हैं तो रोगों का उपचार तो होता है, पर यहाँ पर ये जो दवाइयाँ हैं वो साइड इफेक्ट यानी नकारात्मक प्रभाव भी शरीर पर डालती है, और जिस रोग के लिए हमने दवा ली है उसके उपचार के साथ साथ यहाँ पर अन्य रोगों से भी जो व्यक्ति होता है वो ग्रसित हो जाता है। भले वो छोटे छोटे हों पर आगे जाकर वो विकराल रूप धारण कर सकते हैं। तो ये समस्या एलोपैथिक चिकित्सा में है। इसके बाद अगर आप बात करें होम्योपैथिक चिकित्सा की, तो सर हैनीमैन ने इसकी शुरुआत की थी, इसके जनक कहे जाते हैं, और होम्योपैथिक चिकित्सा बेहतर चिकित्सा कही जाती है। पर अगर होम्योपैथिक चिकित्सा की हम विस्तृत स्वरूप की बात करें तो थोड़ा समय अवधि ज़्यादा है, समय से थोड़ा समय लगता है। अगर सर्जरी की बात करें या बड़े ऑपरेशन की बात करें तो वो होम्योपैथिक चिकित्सा में उपलब्ध नहीं है। यहाँ पर आप अगर कोई बीमारी की दवा लेते हैं तो थोड़ा समय लगता है और समय के हिसाब से धीरे धीरे आपको प्रभाव पड़ता है, पर यहाँ भी बीमारी जो है वो आपकी जड़ से ख़त्म होती है। उसके बाद यूनानी चिकित्सा पे आएंगे। यूनानी चिकित्सा में भी दवाई होती है, उसमें भी समय उपचार ज़्यादा लगता है। खराब तो नहीं कहेंगे क्योंकि चिकित्सा प्रणाली, कोई चिकित्सा प्रणाली खराब नहीं होती है, पर व्यक्ति की आहार विहार, रहन सहन, दिनचर्या पर बहुत कुछ चिकित्सा प्रणाली निर्भर करती है। अगर किसी का आहार विहार, दिनचर्या बहुत नियमित है, अनुशासित है, तो उस पर प्राकृतिक चिकित्सा, आयुर्वेदिक चिकित्सा बहुत कारगर होगी और वो इंसान अगर रोग से ग्रसित होता है तो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। पर अगर किसी इंसान की जो जीवन शैली अनुशासित नहीं है, दिनचर्या अनुशासित नहीं है, आहार विहार खराब है, अनुशासित नहीं है, तो वहाँ पर उस व्यक्ति के लिए एलोपैथिक चिकित्सा ही सर्वोत्तम मानी जाएगी, क्योंकि एलोपैथिक चिकित्सा उसको तत्काल प्रभाव से आराम देगी और वो उसके लिए सबसे बेहतर साबित होती है। उसको लगता है कि इस बीमारी में हमको अगर ये दवा खाई है तो हमको आराम हो गया, अगर हम ऑपरेशन कराएंगे तो हमको आराम हो जाएगा। पर साथ ही साथ कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, मैंने आपको बताया कि नकारात्मक प्रभाव भी पड़ते हैं। अगर हम देख रहे हैं कि हमारे देश में किस तरह से चिकित्सा प्रणाली आगे बढ़ रही है, तो इस पर भी चर्चा का विषय ये है कि जब कोरोना समय आया था, कोरोना महामारी जब 2020 में, हालांकि 19 में चीन में शुरू हुई थी वुहान से, और वुहान के शुरू होने के बाद जो पहला मामला हिंदुस्तान में आया था दो, जनवरी 2020 में आया था, उसके बाद से लगातार मामले बढ़े और 2020 की तो जब पहला लॉकडाउन लगा उसके बाद तो बहुत कुछ स्थिति कंट्रोल रही। जब 2021 में बीमारी आई है तो बड़ी संख्या में लोगों की मौत हुई।
और सबने देखा कि किस तरह से लोग अपनी ज़िंदगी से लड़ते देखे, पर कहीं ना कहीं हमने इस बीमारी में देखा किस तरह से आयुर्वेदिक काढ़ों का उपयोग किया गया, किस तरह से लोगों ने नींबू पानी पिया, किस तरह लोगों ने आयुर्वेदिक काढ़ों का उपयोग किया, किस तरह लोग प्राकृतिक चिकित्सा की तरफ चले गए थे। और ये आंकड़े भी दिखाते हैं कि जिन जिन लोगों ने प्राकृतिक चिकित्सा का सहारा लिया, जिन्होंने आयुर्वेदिक चिकित्सा का सहारा लिया, जो होम आइसोलेशन में घर पर रहे, जिन्होंने प्राकृतिक उपचार किया, धूप ली, नींबू पानी पिया, गरारे किए, वो उनमें से अधिकांशतः लोग इस बीमारी से स्वस्थ होकर वापस आ गए, ठीक हो गए और साथ ही साथ उन पर दवाइयों का साइड इफेक्ट भी नहीं हुआ। और जो भी अस्पताल गया, जिन पर भी ज़्यादा एलोपैथिक दवाइयों का उपयोग, क्योंकि कोई दवा तो थी नहीं, तो अलग अलग व्यवस्थाओं के हिसाब से दवाइयों दवाइयों का उपयोग किया गया और जिन पर ज़्यादा दवाइयाँ उपयोग की गई, स्टेरॉइड सरीसी दवाई, उन्होंने उस व्यक्ति की जान ले ली और इसलिए मृत्यु दर काफ़ी हद तक ज़्यादा गई। और जिन लोगों ने आइसोलेशन में रहे, जो अपने घर में ट्रीटमेंट करते रहे, परिवार से अलग होकर ट्रीटमेंट करते रहे, उनकी मृत्यु दर बहुत कम रही और वो सकुशल उपचार से इस वैश्विक महामारी से बाहर आ गए। तो उस समय हमने देखा था किस तरह से रुझान बढ़ रहा था लोगों का। लोग संतरे का उपयोग कर रहे थे, लोग खट्टे फलों का उपयोग कर रहे थे, लोग कीवी का उपयोग कर रहे थे, लोग फल खा रहे थे। इसके अलावा लोग आयुर्वेदिक काढ़ों का उपयोग कर रहे थे, लोग लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च जैसी गर्म चीज़ों को, प्राकृतिक औषधियों को चाय में डालकर उपयोग कर रहे थे, अपने खाने में डालकर उपयोग कर रहे थे, क्योंकि लोगों को पता था अगर उनको इस बीमारी, वैश्विक बीमारी से निजात दिलानी है, निजात पानी, अपने आप को बचाना है, तो उनको इन प्राकृतिक उपचार का सहारा लेना पड़ेगा। और हमने इस कोरोना महामारी के दौरान देखा कि किस तरह से आयुर्वेदिक काढ़े बेचे गए, बिके भी और लोगों का रुझान रहा। और यहाँ तक कि जो बड़ी औषधियाँ हैं, अश्वगंधा की बात करें, गिलोय की बात करें, गिलोय औषधि जो कि जिसको प्राकृतिक उपचार के रूप में सबसे बेहतर माना जाता है बुखार के रूप में या अन्य उपचार में, गिलोय गिलोय औषधि इस तरह वहाँ पर बेची गई, बिकी है कि मार्केट से गिलोय औषधि मिल नहीं पा रही थी, शॉर्टेज थी। बैद्यनाथ, पतंजलि, श्री श्री आयुर्वेद जैसी तमाम बड़ी कंपनियां उस समय गिलोय बटी बना रही थी और गिलोय धनबटी की सेल उस समय शीर्ष पर थी। और लोग अगर एलोपैथिक दवाई भी खाए तो साथ में इन आयुर्वेदिक दवाइयों का वो भी उपयोग कर रहे थे। उनका मानना था आयुर्वेदिक दवाई इंसान का शरीर को अंदर से मजबूत करती है, जो भी रोग होता है उसको जड़ से उसको खत्म करती है। तो उस समय गिलोय धनबटी और तमाम औषधि गुणों से सुसज्जित औषधियों का बिकना, दवाइयों का बिकना, टैबलेट का बिकना, ये बात स्पष्ट दिखाता है कि अगर हमको अपने आप को बचाना है तो आने वाले समय में हमको बहुत कुछ प्राकृतिक उपचार पर निर्भर होना होगा। क्योंकि शल्य चिकित्सा उपचार है, किसी एक्सीडेंट का उपचार हो सकता है, पर कई बड़ी बीमारी ऐसी है जिनका उपचार प्राकृतिक उपचार के माध्यम संभव है।
एक्यूप्रेशर से भी उपचार होता है, योग से भी उपचार होता है, एक्यूप्रेशर से भी उपचार होता है, मिट्टी से भी उपचार होता है, पानी से भी उपचार होता है, एनिमा से भी उपचार होता है। इसके साथ साथ अलग अलग तरह की औषधियों से भी उपचार होता है। आयुर्वेदिक के मुताब से इस कुदरत में, इस प्रकृति में जो जो उपलब्ध है, चाहे वो पत्ती हो, चाहे वो फल हो, चाहे वो छाल हो या जो भी हो, वो सारे औषधीय गुण लिए हुए हैं। उनका किसी न किसी रोग के उपचार में उनका महत्वपूर्ण स्थान है। अब ये आपके ऊपर है कि आप उसको पहचान पाते हो या नहीं पहचान पाते हो। अभी तो जाने कितनी ऐसी प्राकृतिक जड़ी बूटियां हमारी इस मानव सभ्यता की पहुंच से, इस मानव सभ्यता की समझ से बाहर हैं, जिनका पता ही नहीं लगा पाए हैं, जो कि अद्भुत हैं, जिनकी क्षमता विलक्षण है और जिनके माध्यम से बड़े से बड़े रोगों का उपचार किया जा सकता है। और आज भी हम मानव समाज उन औषधियों के गुणों से अनजान है, क्योंकि उस तरह उस तरफ शोध ही नहीं होता है। प्रयास तो किया जाता है, तमाम बड़ी कंपनियां आई हैं। अगर हम पतंजलि आयुर्वेद की बात करें, श्री श्री आयुर्वेद की बात करें, तमाम नेचुरल कंपनियां आई हैं। हिमालय की बात करें, बैद्यनाथ की बात करें, बड़ी बैद्यनाथ बहुत पुरानी कंपनी है और जो बहुत अच्छी जड़ी बूटियां निकालती हैं, उनकी टैबलेट निकालती हैं, दवाइयाँ निकालती हैं, जिनका लंबे समय से उपयोग हो रहा है। एक जो अगर हम बात करें च्यवनप्राश, एक च्यवनप्राश एक आता है और च्यवनप्राश की अगर हम बात करें, च्यवनप्राश सबसे पुराना जो च्यवनप्राश की शुरुआत हुई वो बैद्यनाथ ने की थी। बैद्यनाथ के बाद हिमालय में भी आया, उसके बाद श्री श्री आयुर्वेद में आया, पतंजलि में आया, तमाम तरह की कंपनियां, डाबर जैसी कंपनियां च्यवनप्राश बनाने पर अगर च्यवनप्राश की शुरुआत करें तो शुरुआत बैद्यनाथ कंपनी से ही हुई थी। बैद्यनाथ कंपनी बहुत पुरानी कंपनी है देश की, जो लगातार आयुर्वेदिक को बढ़ावा दे रही है और आयुर्वेदिक औषधियों का बनाती है और उसको मार्केट में सेल करती है। और इस तरह की कंपनियों का आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक ये कंपनियां आगे नहीं बढ़ेंगी तब तक हम उपचार के मामले में आगे कैसे जाएंगे। उपचार के मामले में आगे जाने के लिए हमको प्रयास भी करना पड़ेगा। अगर हम प्रयास नहीं करेंगे तो हम आगे नहीं जा पाएंगे। अगर हम एलोपैथिक दवाइयों की बात की बात करें तो लोग उपयोग करते हैं, होम्योपैथिक का उपयोग करते हैं, यूनानी का उपयोग करते हैं, प्राकृतिक चिकित्सा का उपयोग करते हैं, आयुर्वेदिक का उपयोग करते हैं। पर अगर हम डॉक्टरों का आंकड़ा लेंगे तो हमको पता चलेगा कि हमारे देश में क्या स्थिति है। अगर हम 2019 का आंकड़ा लेंगे तो हमारे देश में लगभग लगभग 12 से 13 लाख डॉक्टर हैं जो कि एलोपैथिक चिकित्सक हैं, यानी जो कि आपकी एलोपैथिक चिकित्सा के माध्यम से आपके रोगों का इलाज करते हैं। अगर हम आयुर्वेदिक डॉक्टर की बात करें, आयुष चिकित्सकों की बात करें, तो लगभग लगभग हमारे देश में 8 से 9 लाख आयुर्वेदिक चिकित्सक है, आयुष चिकित्सक है, जो अपने रोगों रोगियों का इस माध्यम से इलाज करते हैं। उसके बाद अगर हम होम्योपैथिक की बात करें तो देश में लगभग लगभग 3 से 3.5 लाख होम्योपैथिक चिकित्सक हैं जो कि होम्योपैथिक के माध्यम से लोगों का इलाज करते हैं। अगर हम यूनानी की बात करें तो लगभग लगभग पचास हज़ार, दो हज़ार उन्नीस के आंकड़े बता रहा हूं आपको, पचास हज़ार यूनानी चिकित्सक हैं जो यूनानी चिकित्सा के माध्यम से लोगों का उपचार करते हैं। और इसके बाद हम आते हैं प्राकृतिक चिकित्सक, यानी जिसके लिए कहा जाता है प्राकृतिक उपचार के माध्यम से लोगों का उपचार करना। अब वो कितने हैं? मात्र 2000। यानी जो हमारे देश की सबसे पुरानी चिकित्सा प्रणाली है आयुर्वेदिक और प्राकृतिक, उसके डॉक्टर गिने चुने, रुझान कम, पैसा कम, उद्देश्य बड़ा और समय ज़्यादा, ये महत्वपूर्ण कारण है। और साथ ही साथ लोगों का उसके प्रति रुझान, रुझान भी बहुत ज़रूरी है। अगर रुझान बेहतर होगा तो चीज़ें बहुत बेहतर होंगी। और रुझान के साथ साथ आपको ये भी समझना होगा कि अगर हम किसी चीज़ का उपचार कर रहे हैं तो वो सामने वाला रोगी है वो किस प्रकार की चिकित्सा को पसंद करता है। और साथ ही साथ अगर हम एलोपैथिक चिकित्सा की बात करें तो एलोपैथिक चिकित्सा बहुत महंगी भी है, क्योंकि हम देख रहे हैं जिस तरह से आज एलोपैथिक चिकित्सा का व्यवसायीकरण हो चुका है, छोटी-छोटी दवाइयों के बड़े-बड़े कंपनियां बनाती हैं, बड़े-बड़े उसमें मुनाफे होते हैं, डॉक्टरों से लेकर तमाम बड़े-बड़े लोगों को उसमें कमीशन जाता है और एक प्रकार से व्यवसायीकरण हो चुका है। पर प्राकृतिक चिकित्सा में ऐसा नहीं है, आयुर्वेदिक चिकित्सा में ऐसा नहीं है, होम्योपैथिक चिकित्सा में ऐसा नहीं है, क्योंकि उनकी जो दवा है वो एक दर की है, एक सिनेरियो बना हुआ है, एक तंत्र बना हुआ है, उसके हिसाब से दवाएं बिकती हैं। पर अगर एलोपैथिक दवाओं की हम बात करें तो तीन रुपए की कीमत में बनने वाली दवा मार्केट में जाकर रोगी को बीस रुपए की मिलती है, यानी सात गुना तक महंगी। और इस पूरे व्यवसायीकरण में सारा तंत्र शामिल है, चाहे डॉक्टर की बात करें, चाहे कंपनियों की बात करें, चाहे जो उसके प्रतिनिधियों की बात करें, रोगी को किस तरह ठगा जाए, उनसे किस तरह इलाज के नाम पर वसूली की जाए, ये आज के समय में सबसे ज़्यादा चलन में है, सबसे ज़्यादा इस समय यही चल रहा है। और जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं वो भी औषधि गुण के अनुरूप होती हैं, थोड़ी महंगी होती हैं, पर इतनी महंगी और इतना उनमें मुनाफा वाली स्थिति नहीं होती है कि इतनी ज़्यादा महंगाई की और सबसे ज़्यादा उसमें इतना ज़्यादा मुनाफा कमाया जाए, क्योंकि सबको पता होता है कि कौन सी चीज़ कितनी मिलती है। सबको पता होता है अगर तुलसी का हम अर्क पी रहे हैं तो तुलसी का अर्क बहुत महंगा नहीं मिल सकता उसको, क्योंकि जो आम तौर पर चीज़ें हैं वो आपको पता होता है कि उनका रेट क्या है। अगर कोई नीम का साबुन है तो हमको पता है कि नीम का साबुन, नीम आसानी से उपलब्ध है और नीम का साबुन अगर बीस तीस रुपये मिलता है तो हम उसको आराम से ले लेते हैं। पर नीम के साबुन को बड़ी कंपनियां सौ रुपये का नहीं बेच सकती, क्योंकि उनको पता है कि नीम का साबुन इतना महंगा कैसे बेच सकेगी। आम जनता को पता है कि नीम उनके आसपास पाया जाता है, नीम इतना महंगा नहीं है और आसानी से उपलब्ध होने वाली जड़ी बूटी है। हालांकि नीम का पेड़ तमाम तरह के औषधीय गुण को लिए रहता है। नीम की बूटी की बात करें, नीम की पत्ती से बात करें या नीम की छाल की बात करें, उसके सारे जितने भी अर्थ हैं, सारे जितने भी लोग हैं, इसके सारे जितने भी अंग हैं, चाहे पत्ती हो, चाहे तना हो, चाहे छाल हो, वो सब उपयोग में आती है और अलग अलग बीमारियों में उसका उपयोग किया जाता है, लोग उसका उपयोग करते हैं। पर यहाँ पर मैंने आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से एक ही बात समझाना चाह रहा हूँ कि हमारी विरासत वो आयुर्वेदिक की थी, हमारी विरासत चरक धन्वंतरी की थी, हमारी विरासत सुश्रुत की थी, हमारी विरासत तीन हजार साल पुरानी है और हमारी विरासत वो है आयुर्वेद, जिसको अर्थवेद का उपवेद भी कहा जाता है। हमारी विरासत शल्य चिकित्सा में भी तमाम शोधों से परिपूर्ण है। जो तमाम इलाज होते हैं, तमाम ऑपरेशन होते हैं, वो हमारी चिकित्सा में तीन हजार साल पुराने रूप में विद्यमान हैं। पहले भी हमारे जो चिकित्सक रहे हैं बड़े-बड़े, मैंने आपको नाम बताया, चरक रहे, सुश्रुत रहे, धन्वंतरी रहे, ये बड़े नाम हैं जो कि लगातार अलग-अलग रिसर्च के माध्यम से, शोध के माध्यम से बहुत पुरानी प्राचीन सभ्यता आयुर्वेद को जुड़ाए रखे हैं और उसके माध्यम से लगातार उन्होंने बताया है अपने अपने, अगर हम बात करें सुश्रुत संहिता की, उसमें बताया गया किस तरह चिकित्सा होती है, क्योंकि महर्षि सुश्रुत जो कि सर्जरी के जनक थे, और अगर चरक की बात करें, महर्षि चरक, तो चरक संहिता उन्होंने लिखी थी तीन हजार साल पुराने, और महर्षि चरक को ही आयुर्वेद का प्रणेता कहा जाता है, जनक कहा जाता है। और तमाम बड़े नाम हैं जो कि आयुर्वेद चिकित्सा की शुरुआत किए थे, और ये सभ्यता आयुर्वेद चिकित्सा की जो प्रणाली है ये बहुत प्राचीन है। मैंने आपको बताया तीन हजार से पाँच हजार साल पुरानी चिकित्सा प्रणाली है, और इसमें सारी व्यवस्था है जो कि सर्जरी संबंधित हो, चाहे औषधि गुण संबंधित हो, चाहे रोगों संबंधित हो, सब कुछ ज्ञान हमारे वेदों में है, सब कुछ व्यवस्था हमारे इस आयुर्वेदिक चिकित्सा में है। पर इसके अलावा भी हम लगातार अपनी विरासत को भूल के तकनीक पर जा रहे हैं। हम अगर अपना आहार विहार, अपनी दिनचर्या अनुशासित कर लेंगे तो बहुत कुछ व्यवस्थाएं ठीक हो सकती हैं। उसके लिए फिर हमको नकारात्मक प्रभाव वाली एलोपैथिक पर नहीं जाना पड़ेगा, लंबे प्रभाव वाली होम्योपैथिक पर नहीं जाना पड़ेगा, यूनानी पर नहीं जाना पड़ेगा, और हम प्राकृतिक और आयुर्वेदिक चिकित्सा के माध्यम से अपने रोगों को उपचार कर पाएंगे, क्योंकि प्रणाली रोगों को जड़ से खत्म करती है, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और इन प्रणालियों का जो प्रभाव है वो इस कोरोना महामारी में हम प्रत्यक्ष रूप से देख चुके हैं कि जनता ने इन प्रणाली को अपनाया था और वो देख रहे थे इस प्रणाली के माध्यम से, जड़ी बूटियों के उपयोग के माध्यम से, औषधि गुणों वाली व्यवस्थाओं के माध्यम से और काढ़ों के माध्यम से लगातार लोग इस बीमारी से निजात पा रहे थे। वो बीमारी से निजात जहां पर इस बीमारी की कोई दवा ही नहीं थी।
हालांकि तमाम अन्य चीज़ों में एलोपैथिक कारगर भी है। अगर हम वैक्सीनेशन की बात करें, टीकों की बात करें, बड़े बीमारियों की तत्काल इलाज की बात करें, तो आज भी एलोपैथिक का कोई सानी नहीं है। पर अगर हम किसी रोग को जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं और अपने आप को एक बेहतर दिनचर्या के साथ, अनुशासित आचार विहार के साथ जीवन जीना चाहते हैं, तो हमारे लिए आयुर्वेदिक और प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली सर्वोत्तम साबित होती आई है और आगे भी होती रहेगी। मेरा ये कार्यक्रम किसी प्रणाली, चिकित्सा प्रणाली पे कोई कटाक्ष नहीं है। सबकी अपनी अपनी योग्यता है, चाहे एलोपैथिक हो, चाहे आयुर्वेदिक हो, चाहे यूनानी हो, चाहे होम्योपैथिक हो और चाहे प्राकृतिक हो, सबकी अपनी अपनी योग्यता है। और यहाँ पर रोगी के हिसाब से जो दवा है वो तय होती है। अगर रोगी की कोई गंभीर बीमारी नहीं है तो होम्यो चिकित्सा के माध्यम से भी वो आराम पा सकता है, ठीक हो सकता है। अगर रोगी को की दिनचर्या अनुशासित है, बेहतर है, तो यूनानी दवाई के माध्यम से भी वो अपना इलाज कर सकता है और उससे अपनी बीमारी से निजात पा सकता है। रोगी को तत्काल इलाज की आवश्यकता है तो उसको एलोपैथिक की तरफ भी जाना पड़ेगा, उससे उसको आराम मिलेगा। और अगर रोगी की दिनचर्या अनुशासित है, संयमित है, आहार विहार बेहतर है, तो उसको चिकित्सक प्रणाली के लिए प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली उपयोग करनी पड़ेगी और प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली के माध्यम से भी अपने रोगों से निजात पा सकता है। तो यह प्रणाली सब बराबर है, कमी कहीं नहीं है। पर अगर हमारी विरासत की बात करें तो हमारी विरासत यानी हमारी भारत की विरासत प्राकृतिक रही है और आयुर्वेदिक रही है। और इसी अगर हम मूल को समझेंगे तो निश्चित रूप से ही भारत स्वस्थ भारत के रूप में तब्दील हो सकेगा और रोग, समस्याएं, पीड़ित, परेशानी, उपचार जैसे शब्द हमारे भारत के लोगों की जिंदगी से बहुत दूर चले जाएंगे। तो अनुशासित रहिए, आहार विहार मेंटेन करिए और अगर आप अनुशासित रहेंगे तो आपको किसी बीमारी की कोई समस्या होगी नहीं, क्योंकि अगर योग करेंगे, आसन करेंगे, संयम, संयमित जीवन जिएंगे और पाश्चात्य संस्कृति को छोड़ अगर भारतीय सभ्यता के हिसाब से जिएंगे तो आप निरोगी रहेंगे। क्योंकि हमेशा कहा गया है कि precaution is better than treatment, यानी सावधानी उपचार से बेहतर है। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।